सत श्री अकाल दोस्तों, आप सभी का welcome है Poonam Kaur Recipess में। तो जब भी हमारे घर पे कोई सब्ज़ी नहीं होती तब हमारे माइंड में एक ही चीज़ आती है, बेसन। तो आज मैं आपके लिए बेसन से बनने वाली चार अलग-अलग तरह की चार सुपर डिश लाई हूँ। तो फिर देर न करते हुए इसे बनाना शुरू करते हैं। तो सबसे पहली रेसिपी है हमारी बेसन के गट्टे की सब्ज़ी, जो कि सभी को बहुत पसंद आती है। तो इसे बनाने के लिए हमने यहाँ पर दो कप बेसन ले लिया है। हम इसमें डालेंगे सूखे मसाले। तो सबसे पहले हम इसमें डाल देते हैं आधा छोटा चम्मच लाल मिर्च पाउडर, एक तिहाई छोटा चम्मच हल्दी पाउडर। मैगी मसाला का सेशन मैंने इस्तेमाल किया है, बट बिल्कुल ऑप्शनल है, आप चाहें तो इस्तेमाल करें, चाहे तो स्किप कर सकते हैं। आधा छोटा चम्मच नमक, बारीक कटा हुआ हरा धनिया, और यहाँ पर मैंने आधा चम्मच जमा हुआ देसी घी इस्तेमाल किया है। इससे क्या होता है, ये बहुत ही अच्छे सॉफ्ट बनते हैं, तो आप एक बार ज़रूर ट्राई कीजिएगा। अब हम थोड़ा-थोड़ा करके इसमें पानी डालेंगे और इसका एक सख्त सा आटा लगाकर तैयार कर लेंगे। ये देखिए, थोड़ा-थोड़ा करके आप पानी डालिए, बहुत ज़्यादा सॉफ्ट नहीं होना चाहिए, बिल्कुल सभी अच्छी तरह से बाइंड हो जाए। लास्ट में हम इसमें थोड़ा सा ऑयल डाल देंगे, उससे ये अच्छी तरह से चिकना हो जाएगा और बर्तन को भी छोड़ देगा, परफेक्टली शेप में सेट होने लगेगा। तो ये देखिए अच्छी तरह से चिकना हो चुका है। अब हम इसे एक प्लेट में या किसी बर्तन में निकाल कर और अच्छी तरह से सेट कर लेते हैं और उसके बाद हम इसके गट्टे बनाना शुरू करेंगे। तो ये देखिए, ये इस मिक्सचर को भी आप चख लीजिएगा, अच्छा चटपटा होना चाहिए ये बेसन का मिक्सचर, फीका नहीं लगना चाहिए बिल्कुल भी। अब मैंने इस तरह से इसे रोल कर दिया। बहुत ज़्यादा थिकनेस आप इसकी मत रखिए, थोड़ी मीडियम तरह की थिकनेस ही हम इसे रखेंगे। इस तरह से रोल करके हम सभी को बना लेंगे। दूसरी ओर एक पतीले में मैंने पानी बॉईल होने के लिए रख दिया था। जैसे ही हमारा पानी अच्छा गर्म हो जाएगा, हमने जो ये बेसन के रोल्स बनाए हैं ये सभी हम इसमें एक एक करके डाल देंगे। अच्छी तरह से इसे बॉईल करेंगे। जब आप देखें कि इसका कलर अच्छी तरह चेंज हो चुका है, फिर हम यहाँ पर ये सारे गट्टे एक प्लेट में निकाल लेंगे। आप इसे कट करेंगे तो ही आपको पता लग जाएगा कि ये कुक हो चुके हैं। तो दोस्तों, जिस पानी में हमने गट्टों को उबाला था हम उन्हें फेंकेंगे नहीं, साइड में रखेंगे, बाद में हम इसी का इस्तेमाल करेंगे। तो अब ग्रेवी बनाने के लिए हमने यहाँ पर बारीक कटा हुआ प्याज, दो टमाटर, हरी मिर्च, लहसुन ले लिया है। साथ ही हमने यहाँ पर दही ले ली है। सूखे मसालों में लाल मिर्च पाउडर, नमक, हल्दी, बारीक कटा हुआ हरा धनिया, हरी मिर्च, बहुत ही बेसिक सी चीज़ें हमेशा हमारे पास होती हैं। तो सबसे पहले क्या करेंगे, टमाटर, हरी मिर्च और लहसुन को मिक्सर जार में डालकर उसकी पेस्ट बना लेंगे। इसे साइड में रख लेते हैं। दूसरी ओर एक बर्तन में हम यहाँ पर दो से तीन बड़े चम्मच दही डालेंगे। बिल्कुल फ्रेश दही का आप इस्तेमाल कीजिएगा। उसमें हम ऐड करेंगे सूखे मसाले। सबसे पहले एक बड़ा चम्मच लाल मिर्च पाउडर, यहाँ पे मैं कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर इस्तेमाल कर रही हूँ, आप अपनी स्पाइसीनेस के अकॉर्डिंग इस्तेमाल कीजिएगा। साथ ही हम इसमें डालेंगे धनिया पाउडर, हल्दी पाउडर और इन सभी को बढ़िया से मिक्स कर लेंगे। इसे मिक्स करने से क्या होता है, जो दही हमारी फटती भी नहीं है और जो सारे मसाले हैं वो अच्छी तरह से रच भी जाते हैं।
अब दूसरी ओर एक कढ़ाई में मैंने दो से तीन बड़े चम्मच के करीब तेल गरम होने के लिए रख दिया है। जैसे ही तेल गरम हो जाएगा, हम उसमें डालेंगे आधा छोटा चम्मच जीरा। जीरा को पकने देंगे। अब दोस्तों यहाँ पर मैंने दो प्याज काट लिए थे बारीक वाले, वो इसमें डाल दिए। प्याज को तब तक पकाएंगे जब तक प्याज का कलर इस तरह से लाइट लाइट गोल्डन ब्राउन ना हो जाए। जैसे ही प्याज का कलर चेंज हो जाएगा, हमने जो टमाटर, हरी मिर्च और लहसुन की पेस्ट बनाई थी वो हम इस स्टेज पर इसमें डाल देंगे। अब हम इसमें डालेंगे एक छोटा चम्मच नमक, क्योंकि बाकी सारे सूखे मसाले हमने इस्तेमाल किए थे सिर्फ नमक के अलावा। इसे मिक्स कर लेते हैं अच्छी तरह से। ये देखिए, जैसे आप इसे मिक्स करेंगे उसके बाद हम इसमें डालेंगे दही। दही डालने से पहले गैस का फ्लेम बिल्कुल लो कर दें और जैसे ही आप इसमें दही डालेंगे आप इसे कंटिन्यू चलाते रहें कम से कम एक से दो मिनट तक। आपको रुकना नहीं है, अगर आप रुक जाएंगे तो दही फटने के चांसेस होते हैं, इसलिए आप इसको एक से दो मिनट तक कंटिन्यू मिक्स करते रहें। ये देखिए, अच्छी तरह से हमने इसे मिक्स कर लेना है। थोड़ा सा उसमें कटोरी में थोड़ा सा और पानी डाल के मैंने वो भी डाल दिया ताकि मसाला बिल्कुल वेस्ट ना हो। और बस ये सारी चीज़ें बहुत अच्छी तरह से आपको भुनकर तैयार करनी है। ये देख पा रहे हैं कितना अच्छा कलर आ रहा है। जितना परफेक्टली आप दही को भुनेंगे उतना ही अच्छा इस रेसिपी का टेस्ट आपको मिलेगा। तो जब आपको लगे कि ये सारा मसाला अच्छी तरह से भुना जा चुका है तो जो गट्टे हमने तैयार कर कर काट कर रखे थे अब हम वो इस स्टेज पर इसमें डाल देंगे। आप देख सकते हैं कितना अच्छी तरह से मसाला भुना है, साइड में से तेल भी अलग हो रहा है। अब ये सभी गट्टे आप इसमें डाल दें। इसे बढ़िया से हम कर लेते हैं मिक्स। और दोस्तों पानी हम इसमें वही डालेंगे जिसमें हमने गट्टों को उबाला था। उससे क्या होगा, इसमें थिकनेस बहुत अच्छी आएगी और इसका फ्लेवर भी बहुत ज़्यादा अच्छा आएगा। तो वो पानी अब हम इसमें ऐड कर लेते हैं। अब क्या करेंगे, गैस का फ्लेम लो टू मीडियम रखेंगे और धीमी आंच पर पाँच से दस मिनट तक इसमें बॉईल आने देंगे। बहुत अच्छा सा बॉईल आ जाए तब तक हमें वेट करना है। अब हम इसमें डालेंगे गरम मसाला या मैगी मसाला डाल दो, बहुत अच्छा फ्लेवर आता है। बारीक कटा हुआ हरा धनिया डाल दो और 10 मिनट के बाद हमारी गट्टे की सब्ज़ी बनकर बिल्कुल तैयार है। बहुत ही लाजवाब सी लगती है। तो अब हम चलते हैं अपनी दूसरी रेसिपी की तरफ। तो दोस्तों ये वाली रेसिपी है बेसन के चीले वाली रेसिपी। तो इसे बनाने के लिए यहाँ पर मैंने दो कप बेसन, आधा कप गेहूं का आटा, बारीक कटा हुआ हरा धनिया, हरी मिर्च, एक बारीक कटा हुआ प्याज, आधा छोटा चम्मच हल्दी पाउडर, एक छोटा चम्मच लाल मिर्च पाउडर, एक छोटा चम्मच नमक। इन सभी चीज़ों को मिक्स कर लेने के बाद हम इसमें धीरे धीरे करके थोड़ा थोड़ा पानी डालेंगे और चीले का घोल बनाकर तैयार कर देंगे। ये जो घोल हम बनाएंगे ना ज़्यादा पतला होना चाहिए ना ज़्यादा गाढ़ा, एक मीडियम कंसिस्टेंसी का घोल बना लीजिए। आप देख सकते हैं कैसी कंसिस्टेंसी मैंने यहाँ पर रखी है। अब दूसरी ओर हम एक गैस पर तवा गरम होने के लिए रख देते हैं। तवा मीडियम गरम हो तो हम उसे ऑयल से ग्रीस कर लेंगे। उसके बाद जो हमने चीले का घोल बनाया है वो हम इसके ऊपर डाल देंगे इस तरह से। गैस का फ्लेम बिल्कुल लो कर दीजिए आप यहाँ पे, एक साइड से अच्छी तरह से सिक जाना चाहिए। उसके बाद आप देख सकते हैं इसे कवर कर लीजिएगा।
अब हम इसे टर्न करते हैं। ऊपर वाला साइड बिल्कुल हल्का सा कच्चा हो, उसी स्टेज पर आप इसे टर्न कर लें। ऐसे करने से क्या होता है, ये बहुत अच्छी तरह से चिपक जाता है। अब हम क्या करेंगे, लो मीडियम फ्लेम पर दोनों साइड से अलटते पलटते हुए अच्छी तरह से क्रिस्पी गोल्डन ब्राउन कलर आने तक सेक लेंगे। तो जो हल्का सा कच्चा था वो भी अंदर पक जाएगा। इसी तरह से सभी चीलों को बनाकर हम तैयार कर लेंगे और इस तरह छोटे छोटे स्क्वायर पीसेस में हम इन्हें कट कर लेंगे। आप इन्हें किस तरह से काटना चाहते हैं वो बिल्कुल आपकी मर्ज़ी है। मैंने हर एक बाइट के लिए इसे रेडी किया है। अब यहाँ पे दोस्तों मैंने दो टमाटर, हरी मिर्च और लहसुन की पेस्ट बना ली। अब गैस पर हमने एक कढ़ाई रख दी है। जैसे ही कढ़ाई गर्म हो जाएगी हम इसमें डालेंगे तीन से चार बड़े चम्मच के करीब तेल। तेल गर्म हो जाएगा, हम इसमें डालेंगे आधा छोटा चम्मच जीरा। उसके बाद दोस्तों हमने यहाँ पर दो प्याज ले लिए हैं, बिल्कुल बारीक कटे हुए प्याज हैं। आप इन्हें अच्छी तरह से मिक्स कर लें। और हमें प्याज का जो कलर है वो बहुत अच्छा गोल्डन ब्राउन चाहिए। तो अगर आपको थोड़ा जल्दी पकाना है तो आप इसमें नमक डाल सकते हैं। अब ये देखिए कितना अच्छी तरह से जो प्याज का कलर है वो बिल्कुल अच्छी तरह से चेंज हो चुका है। हमें बिल्कुल इसी तरह का कलर इसमें चाहिए था। अब दोस्तों आप यहाँ पर हम डाल देंगे टमाटर की प्योरे जो हमने पहले से बनाकर तैयार की थी। इसे बढ़िया से आप कर लीजिए मिक्स। अब हम इसमें डालेंगे सूखे मसाले। तो ये देखिए सूखे मसालों में हमने डालना है नमक स्वाद के अनुसार, धनिया पाउडर, हल्दी पाउडर, लाल मिर्च पाउडर, साथ ही यहाँ पर मैंने डाला है काली मिर्च का पाउडर, इससे फ्लेवर बहुत अच्छा आता है। आप इस मसाले को बहुत अच्छी तरह से भून लीजिए, तब तक भूनिए जब तक इसमें से तेल अलग ना होने लग जाए। जैसे ही आपको लगे कि इस मसाले में से तेल अलग हो रहा है, फिर दोस्तों हम हम इसमें डालेंगे पानी। तो आपको जिस भी कंसिस्टेंसी की ग्रेवी चाहिए तो हम उस उसमें उतना पानी डाल देंगे। पानी की मात्रा थोड़ी सी ज़्यादा रहेगी, याद रखिएगा, क्योंकि besan ki sabji ना तो पानी को अब्सॉर्ब कर लेती है। साथ ही हम इसमें डाल देंगे बारीक कटा हुआ हरा धनिया और पानी में एक बॉयल आने देंगे। जैसे ही पानी में एक बॉयल आ जाएगा, फिर हमने जो बेसन के चीले बाइट्स बनाकर तैयार किए हैं वो सभी एक एक करके इसमें डाल देंगे। एक मिनट के लिए इसे कुक करेंगे, उसके बाद गैस का फ्लेम हम बंद करेंगे। तो ये हमारी दूसरी वाली जो besan ki sabji है वो बनकर तैयार हो चुकी है। ये सभी को पसंद आती है और इसे बनाना भी बहुत आसान है। तो आप इस रेसिपी को भी ज़रूर ट्राई कीजिएगा। अब चलिए चलते हैं हम अपनी नेक्स्ट रेसिपी की तरफ। इसे बनाने के लिए दो कप बेसन में हम डालेंगे दो बड़े चम्मच खसखस, जिसे पॉपी सीड्स भी कहते हैं, बारीक कटा हुआ हरा धनिया, हरी मिर्च, नमक, हल्दी पाउडर, लाल मिर्च पाउडर और तीन बड़े चम्मच के करीब हम इसमें रिफाइंड ऑयल डालेंगे। इन सभी चीज़ों को अच्छी तरह से पहले मिक्स कर लेंगे। उसके बाद एक एक चम्मच करके हम इसमें पानी डालेंगे। इस वाले मिक्सचर में हमें पानी बहुत ज़्यादा कम लगता है, बहुत ही कम पानी की ज़रूरत होती है, क्योंकि एक सख्त सा आटा हमें यहाँ पर बेसन का लगाना होता है। ये मेरी सबसे फेवरेट डिश है दोस्तों, आप इसे ज़रूर बनाइएगा, आपको बेहद पसंद आएगी। तो इस तरह से हमने एक सख्त सा आटा बनाकर तैयार कर लिया। अब हम इसे दो मिनट रेस्ट करने देंगे। दो मिनट के बाद हम इसकी लोइयाँ तोड़कर इस तरह से इसको शेप दे देंगे। शेप देना बिल्कुल आपकी मर्ज़ी है, बट जितना आप इसे पतला शेप देंगे उतना बेटर रहेगा, क्योंकि जब हम इसे फ्राई करते हैं ना तो ये काफ़ी अच्छी तरह से फूल जाती है। तो जितना पतला रखेंगे उतना ज़्यादा अच्छा रहेगा। तो यहाँ पे मैं इस तरह से पतली पतली टिक्की की शेप इसे गोल गोल देकर सभी को रेडी कर रही हूँ। और खसखस आज की रेसिपी में ज़रूर इस्तेमाल कीजिएगा, खाते वक्त बहुत ही क्रंची सा फ्लेवर इसका आता है। अब जब टिक्की बन जाएंगी तो यहाँ पे हम कढ़ाई में इनको डीप फ्राई कर देंगे। लो टू मीडियम फ्लेम पर ही इन्हें डीप फ्राई कीजिएगा ताकि अंदर तक कुक हो सके, ये कच्ची बिल्कुल भी नहीं रहनी चाहिए। देखिए इसमें क्रैक्स आ गए हैं, अब मतलब आप समझ सकते हैं कि ये बहुत अच्छी तरह से कुक हो चुकी हैं। ये क्रैक आना इसके पकने की निशानी है। अब हमने कढ़ाई में सारा तेल निकाल लिया, दो बड़े चम्मच के करीब तेल रख दिया है। अब हम उसमें डालेंगे जीरा। जीरा भुनने के बाद हम इसमें डालेंगे प्याज। प्याज का कलर हल्का हल्का गोल्डन ब्राउन हो जाएगा। फिर हम इसमें डालेंगे हरी मिर्च, टमाटर। इसे अच्छी तरह से हम मिक्स कर लेंगे। इसी स्टेज में हम इसमें डालेंगे सूखे मसाले। तो दोस्तों यहाँ पे हमें वही सब मसाले रिपीट करने हैं, नमक, हल्दी पाउडर, लाल मिर्च पाउडर, धनिया पाउडर। साथ ही आप इस रेसिपी में गरम मसाला ज़रूर यूज़ कीजिएगा, बहुत अच्छा उसका फ्लेवर आता है। और इस मसाले को अच्छी तरह से कवर करके हम भुनेंगे। जब आप देखें कि मसाला बहुत अच्छी तरह से भुना जा चुका है, टमाटर प्याज गल चुके हैं, तब हम इसमें थोड़ा सा पानी डालेंगे और इसे और अच्छी तरह से भून लेंगे। अब दोस्तों हमने जो टिक्की बनाकर रेडी की थी वो सभी हम इसमें डाल देंगे और इसे मिक्स कर लेंगे। वैसे आप चाहें तो सब्ज़ी को ड्राई सर्व कर सकते हैं, बट बिल्कुल ड्राई अच्छी नहीं लगती, इसलिए हम इसमें पानी डालेंगे और 10 मिनट तक इसे बॉयल आने देंगे। उसके बाद ये गर्मा गर्म रेडी है सर्व करने के लिए। दोस्तों हमारे लास्ट रेसिपी है बेसन के pitod ki sabzi. इसे बनाने के लिए दो कप बेसन ले लिया है, एक छोटा चम्मच नमक, एक तिहाई छोटा चम्मच हल्दी पाउडर, एक छोटा चम्मच लाल मिर्च पाउडर, बारीक कटा हुआ हरा धनिया हम इसमें डाल देंगे और इसे अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे। अब दोस्तों हम इसमें डालेंगे पानी और इसका एक घोल बनाकर तैयार कर देंगे। तो पतला सा घोल हमें बनाकर यहाँ पर तैयार करना है। ये देखिए आप अच्छी तरह से मैं कितना पानी इसमें डाल रही हूँ। पानी थोड़ा थोड़ा करके डालिएगा ताकि इसमें लम्स बिल्कुल भी ना पड़े। तो एक बड़े ग्लास के करीब मैंने इसमें पानी डाल दिया। अब ये जो घोल हमने बनाकर तैयार किया है, हम इस घोल को एक कढ़ाई में डाल देंगे और इसे बढ़िया से हमें मिक्स करना है। हमें इसे तब तक मिक्स करना है जब तक ये गाढ़ी थिकनेस में ना आ जाए। आप इसमें एक बड़ा चम्मच तेल का डाल दें और इसे फिर मिक्स करते रहें। आपको इसे नीचे कलछी तक चलाते हुए, मतलब बिल्कुल तले तक चलाते हुए आपको इसे मिक्स करना है। थोड़ी देर के बाद आप क्या देखेंगे, ये बिल्कुल थिक कंसिस्टेंसी में आ जाएगा। मैं आपको दिखाती हूँ किस तरह की कंसिस्टेंसी। ये देखिए आप कितनी परफेक्ट कंसिस्टेंसी लग रही है ना। बस जैसे ही आप देखिए कि ये इस तरह से गाढ़ा होने लग गया है और कढ़ाई को छोड़ने लग गया है, गैस का फ्लेम बंद कर देंगे और इसे हम एक प्लेट में निकाल देंगे। प्लेट में आप फैला दीजिएगा, थोड़ी थोड़ी मोटी कंसिस्टेंसी में आप इसे फैला दीजिएगा इस तरह से। आप देख पा रहे हैं।
और उसके बाद हम इसे पाँच मिनट के लिए छोड़ देंगे। थोड़ा सा रूम टेम्परेचर पे ठंडा होने देंगे, इसे साइड में रख लेते हैं। तब तक हम यहाँ पर अपने ग्रेवी की तैयारी कर लेते हैं। तो यहाँ पर एक मिक्सर जार में दो टमाटर, हरी मिर्च ले ली है मैंने, लहसुन भी ले लिया है दो से चार। साथ ही मैंने बारीक कटा हुआ हरा धनिया, हरी मिर्च, सूखे मसाले और जीरा का यहाँ पर रख कर रेडी कर लिया है। अब तड़का बहुत ही बेसिक बनेगा इसका। तो यहाँ पर कढ़ाई में दो बड़े चम्मच तेल ले लिया है। जैसे ही तेल गर्म हो जाएगा हम उसमें डालेंगे जीरा। जीरा का पकने के बाद गैस का फ्लेम बिल्कुल लो कर दीजिएगा। और अब हम इसमें डालेंगे एक छोटा चम्मच लाल मिर्च पाउडर और उसे अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे। ये देखिए बिल्कुल लो फ्लेम पर, जो लाल मिर्च पाउडर है जलनी बिल्कुल भी नहीं चाहिए। दस सेकेंड के लिए आप इसे जल्दी से चला लीजिएगा। और उसके बाद हमने जो टमाटर, हरी मिर्च और लहसुन की पेस्ट बनाई थी ना, वो अब हम इसमें डाल देंगे। पेस्ट आप पहले से बनाकर रेडी रखिएगा। अच्छी तरह से आप इसे मिक्स कीजिए। जब आप इसे मिक्स कर लेंगे फिर बाकी के सूखे मसाले अब हम इसमें डालेंगे। एक तिहाई छोटा चम्मच हल्दी पाउडर, एक छोटा चम्मच नमक या स्वाद के अनुसार आप इसमें नमक डाल दें। ये देखिए हल्दी डाल दी, नमक डाल दें और थोड़ा सा गरम मसाला चाहिए तो वो भी आप इसमें डाल दें और इसे बढ़िया से आप मिक्स कर लेंगे। अब दोस्तों हमारी ग्रेवी को हम लो फ्लेम पर छोड़ देते हैं जब तक ये थोड़ी सी कुक हो जाए। अब यहाँ पर जो हमने बेसन के पितौड़ ठंडे होने के लिए रखे थे वो ठंडे हो चुके हैं। तो नाइफ़ की हेल्प से इस तरह से छोटे-छोटे टुकड़ों में इसे कट कर लें। ये देखिए क्वांटिटी में बहुत ज़्यादा है, बट आज मैं आपको टू इन वन बताऊंगी, इसकी एक रेसिपी भी बताऊंगी नाश्ते वाली, तो आपको वो भी बहुत पसंद आएंगी। ये देखिए कितने परफेक्टली सेट हो चुके हैं। हमारी ग्रेवी में जो हमने तड़का लगाया था मतलब टमाटर का, वो भी बिल्कुल सूख चुका है। हमें इसी तरह का चाहिए था। अब हम इसमें डालेंगे पानी। तो एक गिलास के करीब मैंने इसमें पानी का इस्तेमाल कर लिया है। इसमें बॉयल आने तक का वेट करेंगे। पानी कच्चा नहीं होना चाहिए, बिल्कुल अच्छी तरह इसमें बॉयल आ जाना चाहिए। अब हम इसमें बारीक कटा हुआ हरा धनिया भी डाल देते हैं। जैसे ही पानी में बॉयल आ जाएगा, हमने जो बेसन के ट्रायंगल्स बना दिए हैं वो सभी हम, हम इसमें डाल देंगे और इसके बाद पाँच मिनट तक कुक करेंगे। हमारे बेसन की pitod ki sabzi तो बनकर बिल्कुल तैयार है। अब हम इसमें एक और नाश्ता का ट्विस्ट बता रही हूँ मैं आपको, क्योंकि पितौड़ बहुत ज़्यादा थे तो इतनी सारी सब्ज़ी का हम क्या करेंगे। तो यहाँ पे सबसे पहले एक प्लेट में हम इन सभी को लाइन से लगा लेते हैं। अब दोस्तों तड़का पैन में मैंने एक बड़े चम्मच के करीब तेल ले लिया है। जैसे ही तेल हमारा गर्म हो जाएगा हम इसमें डालेंगे राई, सरसों के दाने जिसे कहते हैं। आप चाहें तो करी लीव्स भी डाल दीजिए, करी लीव्स से भी बहुत अच्छा फ्लेवर आता है। जैसे ही राई फूट जाएगी फिर ये अब हम इसके ऊपर डाल देंगे और बस हमारा नाश्ता बनकर भी तैयार हो चुका है। तो सब्जी प्लस नाश्ता और तीन चार वैरायटीज़ मैंने बताई आपको बेसन की रेसिपी की, पक्का पसंद आएंगी। पसंद आएंगी ना तो लाइक करके जाना, ऐसे ही मत जाना। और चैनल पे पहली बार आए हो तो सब्सक्राइब कर दो, पहले से ही हो तो सभी के साथ शेयर ज़रूर करना।